बुकारों के जरीडी के विस्थापितों का दर्द कोई नहीं समझ सकता। जरीडी में करीब 45 साल पहले विस्थापित बसे लेकिन आज तक इस गाउं में कोई बुनियादी सुभिधा तक बहाल नहीं की जा सकी। आज भी इस गाउं की लोगों को गाउं से दूर नदी में ब प्रतिक्षा होती है एक महिला जुक कर पानी निकालती है पानी भी एक बार में पूरा नहीं निकलता बलकि इसे उलीच कर निकाला जाता है यदि ऐसा पानी कोई देख ले तो शायद पीने से इंकार करते लेकिन ये उनकी बाध्धिता है क्योंकि बिना पानी के तो कोई काम को ही नहीं सकता। इस गाउं की एक और त्रासदी है। इस गाउं को किसी पंचायत में नहीं जोडा गया। आवास की सुविधा मिली है। इसलिए अब कुछ युबा पोर्ट बहिशकार की भी बात कर रहे हैं। जो की जरीडी भी स्थाफित गाउं है। और ना यहां पे जरीडी का नाम से थाना था, पोस्ट ओपीस था। यहां पे कुछ नहीं रहा है, कुछ भी नहीं रहा है। आप ही बताएं किस नाम से हम यहां पे बोड़ दें। से भी हमारे गाउं में बीजेपी हो या पी कांग्रेस हो कोई भी नहीं घुसियेगा। नहीं तो बेजज़त करके निकालेंगे। हम इस बार किसी को बोड़ नहीं देने बाले, किसी को नहीं पूरी गाउं में नहीं देने देंगे। ग्रामिनों को उनकी जमीन के बदले में 10 डिस्मिल जमीन दी गई लेकिन कहां दी गई ये कोई नहीं जानता गाउं में समस्याएं जस्की तस है इसलिए ग्रामिनों में आक्रोश है और इस बार वोट बहिशकार का मन बना रहे हैं न्यूस इलेवन भारत के लिए बुकारों से अमरनात की रिपोर्ट न्यूस इलेवन भारत सच है तो दिखेगा